Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with environmental education, जो हमारा सब्जेक्ट है b.ed 2nd year का, second year fourth semester Ip university. तो इसके अंदर हम अपना फर्स्ट यूनिट कवर कर चुके हैं और अब हम अपना सेकेंड यूनिट कवर कर रहे हैं, जिसका नेक्स्ट टॉपिक है ये, और इसका टाइटल है प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में सामाजिक सहभागिता, यानी जल और वन आदि इनके लिए कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, मतलब जो एक कम्युनिटी होती है, एक समुदाय होता है, वो किस तरीके से पार्टिसिपेट करता है, इसमें इसमें भाग लेता है किस तरीके से Natural resources को मैनेज करने के लिए, उनको बचाने के लिए, उनका प्रबंधन करने के लिए, यानी जो हमारे प्राकृतिक संसाधन होते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें हम देखेंगे, water and forest यानी पानी और जंगल एक्सेट्रा, इन सब चीज़ों के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले हम क्लियर करेंगे कि प्राकृतिक संसाधन यानी Natural resources होता क्या है। इसको हम सबसे पहले डिफाइन करेंगे, इसका इंट्रो देंगे। प्राकृतिक संसाधन उन प्राकृतिक रूप से मिलने वाले पदार्थों को संदर्भित करता है जिन्हें उन्हें अपेक्षाकृत संशोधित रूप से मूल्यवान माना जाता है, संशोधित रूप में मूल्यवान माना जाता है। सौर ऊर्जा, जैसे कि इसके अंदर क्या-क्या चीजें इंक्लूडेड है, सौर ऊर्जा, मृदा यानी मिट्टी, कोयला, तेल, पक्षी, पेड़ पौधे, जल, महासागर, लकड़ी, ऊर्जा, धातुएँ, फूल, पशु, खनिज, ऑक्सीजन, प्राकृतिक गैस, जीवाश्म ईंधन एवं हमारा वातावरण भी प्राकृतिक संसाधनों की श्रेणी में आता है। तो हमारा प्राकृ-, हमारी जो प्रकृति है, हमारे जन्म के बाद से ही हम क्या होता है, प्रकृति से घिर जाते हैं एक तरीके से। जब हम पृथ्वी पर यानी किसी फैमिली के अंदर जन्म लेते हैं तो क्या होता है कि हम पर्यावरण से घिर जाते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर फ्रेंड्स हम देखेंगे समुदाय समाज आधारित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन, मतलब कम्युनिटी बेस्ड, कम्युनिटी पर बेस्ड Natural resources management क्या होता है। तो फर्स्ट इसके अंदर है व्यक्तिगत अभियान। अपनी जो कम्युनिटी होती है, कोई भी अगर अपनी एक कम्युनिटी बना लेता है, उसके हिसाब से मतलब उस कम्युनिटी के कुछ ऐसे रूल्स बन जाते हैं कि Natural resources के लिए उन्हें किस तरीके से मैनेजमेंट करना है, किस तरीके से प्राकृतिक संसाधन को प्रबंधन करना है। तो इसके अंदर व्यक्तिगत जो अभियान होते हैं, मतलब इंडिविजुअली कोई ऐसा कोई अभियान चलाता है प्रकृति को बचाने के लिए कम्युनिटी बना के, उनमें क्या-क्या आते हैं। यह अभियान व्यक्तियों द्वारा उनके समुदाय में प्रभाव, प्रारंभ किया गया, मतलब ये सारे जो मैं आगे बताने वाली हूँ। प्रमुख अभियान निम्नलिखित हैं। तो फर्स्ट है इसके अंदर राजेंद्र सिंह, जो है राजस्थान में एक अभियान चला था, अन्ना हजारे ने चलाया, रालेगण सिद्धि। थर्ड है हमारा पानी पंचायत, जो चला महाराष्ट्र में, पानी पंचायत इसका नाम है और ये महाराष्ट्र में चला जो अभियान है। और शालू मराडा ये कहाँ चला था, टिमाका में।
नेक्स्ट हम देखेंगे इसका सेकंड पॉइंट जिसमें है परियोजना। परियोजना मतलब कोई प्रोजेक्ट अगर हम चला रहे हैं समुदाय के अकॉर्डिंग, यानी सरकार प्रणाली प्रोजेक्ट गवर्नमेंट मोड। तो इसके अंदर क्या है, सम, सामुदायिक सामाजिक भागीदारी, मतलब कम्युनिटी और सोशली अगर हम रूप से देखें कम्युनिटी के हिसाब से या सोसाइटी के हिसाब से, तो उसमें भागीदारी को सरकार के सहयोग के साथ, सरकार का भी सहयोग ले रहे हैं इसमें, ये सरकार के सहयोग के साथ कई परियोजनाओं मतलब कई प्रोजेक्ट्स में वर्क करते हैं, उसके माध्यम से प्रोत्साहित किया गया। इसमें क्या है, पहला सुजाला जल विभाजन परियोजना, मतलब ये ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके अंदर जल विभाजन की बात की गई है। सेकंड है इसमें एकीकृत व्यर्थ भूमि विकास परियोजना। नेक्स्ट है इसमें N W D P R A. Next है फोर्थ इसके अंदर and last N A B A R D जल विभाजन परियोजना, ये इसके नाम है। नेक्स्ट इसमें हम देखेंगे गैर सरकारी संगठन एनजीओ सरकारी अभियान, मतलब गैर सरकारी संगठन किस तरीके से कम्युनिटी में काम कर रहे हैं पर्यावरण को प्रबंधन करने के लिए, पर्यावरण का प्रबंधन करने के लिए या मैनेजमेंट करने के लिए। सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों ने भी प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में सर, सामुदायिक सहभागिता हेतु विभिन्न आयोजनों को प्रारंभ किया, मतलब अभियान जो ऐसे थे उनको प्रारंभ किया किसके लेवल पे, समुदाय के लेवल पे। तो इसके अंदर क्या है, कृषि विज्ञान फाउंडेशन, सेकंड है ग्रामीण ज्ञान अभियान और ती, तीसरा इसमें थर्ड आगा खान देहात कार्यक्रम ए के आर एस पी। तो ये तीन इसके अंदर हैं गैर सरकारी यानी एनजीओ द्वारा स्टार्ट किए गए अभियान। नेक्स्ट है इसके अंदर समुदाय समाज आधारित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन के लक्ष्य, मतलब इनके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये कम्युनिटी क्यों बनाई गई आ, या पहले इनका क्यों एक तरीके से इनको क्यों स्टार्ट किया गया रिसोर्स मैनेजमेंट को करने के लिए, मतलब हमारे प्राकृतिक संसाधन को बचाने के लिए। तो इसमें फर्स्ट है हमारा समुदाय के एक नम्न कार्यक्रम में स्वैच्छिक भागीदारी प्राप्त करना, जो प्राकृतिक संसाधन के प्रयोग में उठने वाली समस्याओं के दीर्घ का दीर्घकालीन हल को सम्मिलित करता है। मतलब ये क्या कहना चाह रहा है, इसके अंदर है जो समुदाय है, समुदाय के एक नम्न कार्यक्रम में स्वैच्छिक भागीदारी प्राप्त करना, मतलब एक तरीके से उसके अंदर भागीदारी लेके रिसोर्सेज को बचाने की बात करना और उनके साथ सम्मिलित रहकर कार्य करना। नेक्स्ट है इसमें समुदाय समाज आधारित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन परियोजनाओं में जुड़ने वाले लोगों को तकनीकी एवं वित्तीय सहायता प्रदान करना, मतलब टेक्नोलॉजी प्रदान करना और कुछ फंड उन्हें प्रोवाइड कराना जिससे वह अपने समुदाय के लेवल पे जो अपना उन्होंने एक समुदाय बना रखा है उसके हिसाब से प्राकृतिक संसाधन को परियोजनाओं से जोड़ने में हेल्पफुल एक तरीके से उनको हेल्प मिल सके।
नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर प्राकृतिक संसाधनों में समुदाय समाज की भागीदारी की विधियाँ, इनकी क्या, इनके क्या क्या मेथड्स हैं जो community based natural resources management है, इसमें क्या क्या मेथड्स ये यूज करते हैं। तो फर्स्ट है इसके अंदर हमारा निष्क्रिय भागीदारी यानी पैसिव पार्टिसिपेशन। सेकंड है इसमें हमारा जानकारी देने में भागीदारी यानी पार्टिसिपेशन इन इंफॉर्मेशन गिविंग, मतलब लोगों द्वारा लोगों को जानकारी पहुंचाना, प्रोवाइड कराना। थर्ड है परामर्श द्वारा सहभागिता यानी पार्टिसिपेशन बाय कंसल्टेशन, मतलब एक दूसरे को परामर्श देना। फोर्थ है सामग्री प्रोत्साहन हेतु सहभागिता यानी पार्टिसिपेशन फॉर मटेरियल इंसेंटिव्स। इसके अंदर फोर्थ है हमारा क्रियाशील सहभागिता यानी फंक्शनल पार्टिसिपेशन, मतलब उसके अंदर फंक्शंस हो ज्यादा से ज्यादा। सिक्स है इसके अंदर संवादात्मक सहभागिता यानी इंटरैक्टिव पार्टिसिपेशन। तो ये मेथड्स हैं इसके जिसके द्वारा हम आ, अपने Natural resources को मैनेजमेंट कर सकते हैं उसका। नेक्स्ट हम देखेंगे समुदाय समाज आधारित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन के लाभ की इनके क्या क्या लाभ है अगर हम कम्युनिटी से जुड़ के अपने मैन अपने जो रिसोर्सेज हैं उनको बचाने के लिए एक प्रबंधन करने के लिए उसका सहयोग कर रहे हैं तो इसके क्या क्या लाभ हैं। फर्स्ट है इसके अंदर प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में समुदाय या समाज की सहभागिता प्राकृतिक संसाधनों के स्टॉक की वृद्धि एवं रखरखाव को बेहतर बनाती है। मतलब अपने जो हमारे प्राकृतिक संसाधन है उनके स्टॉक की वृद्धि होती है इसके अंदर और ज़्यादा ग्रोथ होती है और इसके रखरखाव को बेहतर बनाती है। नेक्स्ट है इसके अंदर समुदाय आधारित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन परियोजना समुदाय आधारित संगठनों के साथ रो, रोजगार के अवसर प्रदान करती है। थर्ड है इसके अंदर एक समुदाय हमेशा एक व्यक्ति के अधिक मूल्यवान होता है, एक व्यक्ति से ज्यादा, अगर एक व्यक्ति कुछ भी काम कर रहा है उससे ज्यादा मूल्यवान क्या होता है, एक से ज्यादा व्यक्ति एक ही समुदाय में मिलकर काम करें, एक ग्रुप बनाकर काम करें। नेक्स्ट है इसमें प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन परियोजनाओं के समुदाय की सहभागिता संपूर्ण रूप में समाज का क्षमता निर्माण करती है। फोर्थ है इसके अंदर हमारा प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन कार्यक्रमों में समुदाय समुदाय सहभागिता, मतलब समुदाय की जो सहभागिता होती है के परिणाम स्वरूप निजी क्षेत्र में रोजगार के अवसरों से रोजगार के अवसरों में संवर्धन होता है। फिफ्थ है इसमें हमारा प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में समुदाय एवं कार्यक्रम कुशलता को सहज बनाती है। कार्यक्रम की कुशलता जो उसकी स्किल्स होती है उसको सहज बनाती है। सिक्स्थ है इसमें हमारा यह नियोजन कार्यक्रमों एवं परियोजनाओं की सं, जो संरचना होती है, जो उनका स्ट्रक्चर होता है परियोजनाओं का यानी प्रोजेक्ट्स का, उसमें क्या करती है, स्थानीय भाषा जो उस स्थान की भाषा है एवं राय के प्रयोग को सुविधाजनक बनाता है।
नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में समुदाय सहभागिता में वृद्धि हेतु सुझाव, यानी suggestions for increasing community participation in natural resources management. तो फर्स्ट है इसके अंदर कि सबसे पहले हम इस टॉपिक को क्लियर करते हैं कि क्या बोलना चाह रहा है ये। प्राकृतिक संसाधन जो है उसके प्रबंधन में समुदाय सहभागिता में वृद्धि हेतु, इस समुदाय की सहभागिता में वृद्धि करने के लिए सुझाव दे रहा है ये, यानी सजेशन दे रहा है। तो फर्स्ट है इसमें सामाजिक परिस्थितियां, सामाजिक पारिस्थितिक प्रणाली की बेहतर समझ होना एवं वर्णन करना, यानी better understanding and description of social ecological. Second है इसके अंदर हमारा एक स्पष्ट दृष्टिकोण की स्थापना एवं संप्रेषण, यानी establishment and communication of a clear vision. Third है इसके अंदर हमारा स्थानीय संगठनों के साथ संबंधित, यानी connection with local organisation. Fourth है हमारा इसमें नियोजन यानी प्लानिंग करना। फिफ्थ है इसके अंदर प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग हेतु अधिनियम विकसित करना एवं उनका प्रवर्तन सुनिश्चित करना, यानी development regulations of for utilising natural resources and ensure their enforcement. तो ये है हमारा सिक्स पॉइंट। और इसके बाद है हमारा इसके अंदर परिकल्पना नियोजनों एवं अधिनियमों का संप्रेषण, यानी communication of vision, plans and regulations. Seventh है इसके अंदर हमारा प्रबंधन क्षमता का विकास, यानी डेवलपमेंट मैनेजमेंट कैपेसिटी। और एट्थ है हमारा इसके अंदर वित्त की व्यवस्था करना, मतलब अरेंजिंग फाइनेंस, क्योंकि फंड होगा तभी हम ऐसा कोई प्लान बना सकते हैं, ऐसा कोई प्रोजेक्ट बना सकते हैं जिस पर हम कार्य कर सकें। नाइन्थ है इसमें निगरानी एवं मूल्यांकन, यानी मॉनिटरिंग, मॉनिटर करना इसको और इस एक तरीके से इवेल्युएट करना कि क्या क्या इसके अंदर क्या क्या बेनिफिट्स इसके मिलेंगे या किस तरीके से इसका इवेल्युएशन किया जाए कि इसके फायदे हो। So friends, thank you so much for watching this video. आज हमने एक टॉपिक अपना Environmental education का कवर किया जो सेकेंड यूनिट का था। Thank you so much. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें।